हेलो एवरीवन, आज हम फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशन पे डिटेल एनालिसिस देखेंगे। उसी के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर करेंगे, जैसे बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग क्या होता है, कंपनी के बिजनेस सेगमेंट्स क्या है, कहाँ से मेजर रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन आ रहा है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, कंपनी के रेशियोज़ देखेंगे, ओवरऑल कर्जा कितना है कंपनी पे, और लास्ट में कंक्लूजन देखेंगे लॉन्ग टर्म बेसिस पे क्या हमें इन्वेस्टेड रहना चाहिए या फिर नहीं। सो वीडियो शुरू करने से पहले ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर आप Money Talks में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस करना ताकि आने वाली और भी वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। सो, सबसे पहले हम ये समझते हैं कि बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग क्या होता है। सो, अगर सिंपल सी लैंग्वेज में कहूँ, एक बड़ी कंपनी है, उसमें कई सारे बिजनेस रिलेटेड ऑपरेशंस होते हैं। सो, उसमें से कुछ नॉन कोर ऑपरेशंस भी होते हैं जो वो थर्ड पार्टी को हैंडल करने के लिए देते हैं। सो, उसे हम बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग कहते हैं। अब इसे थोड़ा डिटेल में देखते हैं कि कई सारी ऐसी बड़ी कंपनीज होती है जैसे कि T C S, Wipro, Infosys, Apple, Hindustan Unilever. So ये सारी कंपनीज क्या करती है कि अपने जो कोर बिजनेस ऑपरेशन है जैसे कि डिज़ाइनिंग, ब्रांडिंग, मार्केटिंग, वो खुद से करती है, और जो नॉन कोर ऑपरेशंस हो गए जैसे कि एचआर डिपार्टमेंट हो गया, अकाउंटिंग डिपार्टमेंट हो गया, लीगल कंप्लायंस वर्क हो गया, सो वो सारी सर्विसेज के लिए वो किसी और बिजनेसेस को हायर करते हैं और उन्हें वो चीज़ हैंडल करने के लिए देते हैं। सो बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग क्यों होता है? सो, अगर हम हिंदुस्तान यूनिलीवर का एग्जांपल देखें तो हिंदुस्तान यूनिलीवर के पास इतनी सारी ब्रांड्स है, अराउंड फिफ्टी टू सिक्सटी ब्रांड्स है। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर बैठ के सिक्सटी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को सेटअप नहीं करेंगे। इसकी जगह वो क्या करेंगे कि वो अपनी मार्केटिंग, डिज़ाइनिंग और इन चीज़ों पे फोकस करेंगे और जो प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ है उसके लिए वो ऐसी कंपनीज़ को हायर करेंगे जो बहुत ही स्किल्ड है, जो बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस है और वो प्रोडक्शन के रिलेटेड सारी चीज़ों को हैंडल कर सके। सो, अगर हम एग्जांपल देखें तो हिंदुस्तान फूड्स का यही काम है। वो कई सारी एच यू एल की ऐसी ब्रांड्स है जिसे प्रोडक्शन करती है और फिर एच यू एल को दे देती है और फिर एच यू एल उसे मार्केटिंग और ब्रांडिंग करता है। सो, इसे भी हम बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग कहते हैं और ये सेम चीज़ सर्विस सेक्टर में भी अप्लाई होती है और यही चीज़ first source solution limited provide करता है। सो सर्विस सेक्टर में अगर आउटसोर्सिंग की बात करें तो आप देख सकते हो कि बैक ऑफिस ऑपरेशंस होते हैं और फ्रंट ऑफिस ऑपरेशंस होते हैं। तो बैक ऑफिस में accounting related work, payment related, IT services, human resources, legal work, so ये सारी चीज़ों के लिए आउटसोर्सिंग की जाती है। और फ्रंट ऑफिस में आप देख सकते हो कि टेक सपोर्ट, सेल्स और मार्केटिंग के रिलेटेड। सो एक बार देख लेते हैं कि फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशंस कौन सी इंडस्ट्रीज़ को अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। Banking and financial sectors, health care sectors, communication, media and technology and diverse industries को अपनी सर्विस आउटसोर्सिंग की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। सो, अभी हम डायरेक्टली कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट पे आ गए हैं। देख लेते हैं लास्ट पाँच साल में कंपनी का कैसा परफॉर्मेंस रहा है। सो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस अगर हम देखें, यानी कि कंपनी का जो कोर बिजनेस ऑपरेशंस है उसमें हम देख सकते हैं कि लास्ट पाँच साल में अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है। Three thousand four fifty six crore से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सेल्स इंक्रीज हुई है और करंट फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन में फाइव थाउजेंड थर्टी टू करोड़ की सेल्स है।
उसी के साथ साथ एक्सपेंसेस में हमेशा आपको फाइनेंस कॉस्ट पे ध्यान रखना है कि फाइनेंस कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है डिक्रीज हो रहा है। सो लास्ट पाँच साल का फाइनेंस कॉस्ट अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ भी नहीं हुआ है और बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ भी नहीं हुआ है, ऑलमोस्ट स्टेबल देखने को मिल रहा है। सो फाइनली अगर हम टोटल एक्सपेंडिचर देखें तो ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। सो फाइनली अगर हम टोटल रेवेन्यू में से एक्सपेंसेस माइनस करें, सो फाइनली अगर हम टोटल रेवेन्यूज़ में से टोटल एक्सपेंसेस माइनस करें तो हमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मिलता है, यानी कि कंपनी का कोर बिजनेस ऑपरेशन से कैसा परफॉर्मेंस रहा है ये हमें सबसे ज़्यादा क्लियर पिक्चर बताएगा। अगर आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करते हो तो ये सबसे पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए आपकी कि आप इसको देखोगे यहाँ पे कंपनी की कितनी ग्रोथ है। सो आप देख सकते हो कि 336 करोड़ का प्रॉफिट, 358, 435, 394 और 546 करोड़। सो बहुत ही अच्छी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ देखने को मिल रही है। क्यों मैंने आपको नेट प्रॉफिट देखने के लिए नहीं बोला, उसका रीज़न ये है कि आप यहाँ पे भी देख सकते हो कंपनी के कुछ एक्सेप्शनल आइटम्स हैं, सो उसकी वजह से प्रॉफिट डिक्रीज़ हो गया है, लेकिन कंपनी का परफॉर्मेंस ख़राब नहीं है। और यही चीज़ दोनों केस में होती है। कई बार एक्सेप्शनल आइटम पॉजिटिव वे में इंक्रीज़ हो जाते हैं और प्रॉफिट बहुत ज़्यादा दिखता है, बट रियलिटी में प्रॉफिट इंक्रीज़ नहीं हुआ है। सो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है ताकि आप कभी भी नेट प्रॉफिट का फिगर देख के आप डिसीजन मत लो कि भाई प्रॉफिट इंक्रीज़ हो गया अब तो मतलब कंपनी की ग्रोथ हुई है। हमेशा कोर बिजनेस पे ध्यान रखो कि वहाँ से कितनी ग्रोथ हुई है। सो फाइनली अगर हम नेट प्रॉफिट देखें तो हम बोल सकते हैं कि नेट प्रॉफिट भी इंक्रीजिंग ट्रेंड में देखने को मिल रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि सेल्स हमारी सबसे पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए जब भी हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखते हैं। सो उसके बाद सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमेशा हमें सेगमेंट वाइज रेवेन्यू चेक करना चाहिए कि कहाँ से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आ रहा है और कौन से सेगमेंट में कंपनी की ग्रोथ हो रही है। सो अगर हम बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विस में देखें तो लास्ट ईयर से कंपैरिजन करें तो अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है अराउंड फिफ्टी परसेंट के आसपास, और हेल्थ केयर इंडस्ट्री में ऑलमोस्ट स्टेबल देखने को मिल रहा है। कम्युनिकेशन मीडिया टेक्नोलॉजी में भी थोड़ी सी ग्रोथ है और डाइवर्स इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं है। उसके बाद अगर हम परसेंटेज कंट्रीब्यूशन देखें कि कौन सा सेक्टर रेवेन्यू में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है, सो आप यहाँ पे देख सकते हो banking and financial service 51.87 contribute कर रही है, health care industries 26.53, communication 19% और डाइवर्स इंडस्ट्रीज 2%। सो हम बोल सकते हैं 70% के आसपास बिजनेस जो आ रहा है कंपनी का वो हेल्थ केयर और बैंकिंग सर्विसेज से आ रहा है। उसके बाद देख लेते हैं कि रेवेन्यू में लोकेशन वाइज कितना कंट्रीब्यूशन आ रहा है। सो, अगर हम यूएस में देखें तो 67.4% का कंट्रीब्यूशन देखने को मिल रहा है रेवेन्यू में, और यूके में 31.5% और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से अराउंड 1.1%। सो यूएस से कंपनी का मेजर रेवेन्यू आता हुआ दिख रहा है। उसके बाद अगर हम कंपनी का टॉप क्लाइंट से कितना रेवेन्यू आ रहा है वो चीज़ देखें तो टॉप फाइव क्लाइंट जो है कंपनी के वो अराउंड 42% रेवेन्यू में कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं। यानी कि अगर कंपनी सौ रुपये कमा रही है तो 42 रुपीज़ ऐसे हैं जो सिर्फ पाँच क्लाइंट से आ रहे हैं। और उसके बाद अगर हम दूसरे other than top five clients देखें तो उनसे अराउंड 17.5% का बिजनेस कंट्रीब्यूट हो रहा है। सो यहाँ पे क्लाइंट का कंट्रीब्यूशन देखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप देख सकते हो कि जो टॉप फाइव क्लाइंट है वो बहुत ज़्यादा रेवेन्यू कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। और अगर फ्यूचर में से मान लो कि अगर इसमें से एक या दो क्लाइंट के साथ भी कोई रिलेशनशिप में दिक्कत होती है तो कंपनी के रेवेन्यू पे बहुत बड़ा इंपैक्ट देखने को मिलेगा।
सो, इसलिए ये चीज़ हमें बहुत ध्यान रखनी है कि कंपनी के जो बड़े क्लाइंट्स हैं वो कितना रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करते हैं। उसके बाद अगर हम क्लाइंट रिलेशनशिप देखें तो जो कंपनी के टॉप फाइव क्लाइंट है उनके साथ कंपनी की रिलेशनशिप आप देखो तो 14.4 इयर्स तक कंपनी ने एवरेज बिजनेस किया है और जो दूसरे टॉप क्लाइंट्स हैं उनके साथ एवरेज रिलेशनशिप 19.2 इयर्स रही है। सो क्लाइंट रिलेशनशिप कंपनी की बहुत ही अच्छी देखने को मिल रही है। उसके बाद एक बार उसके बाद देख लेते हैं कंपनी पे लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स कितनी है। सो लास्ट पाँच साल में अगर हम देखें तो 712 करोड़ थी, फिर 323, 6, 2 करोड़ और 84 करोड़। तो अच्छी खासी लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में गिरावट देखने को मिल रही है। और शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ भी नहीं हुई है और डिक्रीज़ भी नहीं हुई है। 250 करोड़, 349, 538, 834 और उसके बाद अगर फाइनेंशियल ईयर 21 में देखें तो ऑलमोस्ट हाफ होते हुए दिख रही है शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स। सो बोल सकते हैं हम कि कंपनी का डेट पे भी बहुत ज़्यादा अच्छा कंट्रोल देखने को मिल रहा है। उसके बाद कंपनी का असेट सेक्शन देख लेते हैं। सो उसमें हम सबसे पहले ट्रेड रिसीवेबल्स देखते हैं। सो इससे हमें क्या पता चलेगा कि कंपनी की सेल्स जो हो रही है वो बहुत ज़्यादा क्रेडिट पे तो नहीं हो रही है। सो ट्रेड रिसीवेबल अगर देखें लास्ट पाँच साल का तो 306 करोड़, 378, 387, 556 और 576 crore. So trade receivable definitely increase होता हुआ दिख रहा है, बट अगर हम टोटल सेल्स का देखें तो अराउंड दस परसेंट के आसपास है, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। सो, अभी तक हमने कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट देखा, उससे हमें ये पता चला ओवरऑल कंपनी की सेल्स क्या है, प्रॉफिट क्या है और पूरे साल का परफॉर्मेंस कैसा है। अब एक बार हम कंपनी के मार्जिन्स देखते हैं ताकि इससे हमें ये पता चले कंपनी की एफिशिएंसी कैसी है, क्योंकि सेल्स इंक्रीज़ होना और एक्सपेंसेस इंक्रीज़ होना आपको ये नहीं पता चलेगा किस प्रपोर्शन में हो रहा है। सो ग्रॉस प्रॉफिट अगर इंक्रीज़ है तो हम एक चीज़ बोल सकते हैं कि कंपनी की सेल्स इंक्रीज़ हुई है और कंपनी के खर्चे डिक्रीज़ हुए हैं। सो आप देख सकते हो कि 2017 से अगर हम 2021 तक देखें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीज़ होते हुए दिख रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है और उसी के साथ साथ नेट प्रॉफिट मार्जिन में हम बोल सकते हैं कि थोड़ी बहुत दिक्कत देखने को मिल रही है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ भी नहीं है बट ऑलमोस्ट स्टेबल देखने को मिल रहा है। उसके बाद अगर हम रिटर्न ऑन इक्विटी देखें सो इससे क्या पता चल रहा है, कंपनी ने जो बिजनेस में पैसा लगाया है उस पैसे पे कितना रिटर्न जनरेट कर पा रही है, तभी तो हमें पता चलेगा कि कंपनी कितनी एफिशिएंट है। फाइनेंशियल ईयर 16 में 14.7 था और फाइनेंशियल ईयर 21 में अराउंड 12.9% है। सो इसमें थोड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, इसका मतलब ये कि पूरी कंपनी में डेट और इक्विटी का कितना पैसा लगा है, यहाँ पे सिर्फ शेयर होल्डर्स का कितना पैसा लगा है और यहाँ पे डेट और इक्विटी का कितना पैसा लगा है। सो उसमें अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है अराउंड 17.6% का। और सेकेंड चीज़, ये कंपनी डेट फ्री नहीं है, तो हमेशा हमें रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए क्योंकि इसमें डेट और इक्विटी की कैलकुलेशन होती है। उसके बाद कंपनी का कैश फ्लो स्टेटमेंट देख लेते हैं। सो आप देख सकते हो कि जो ऑपरेटिंग कैश फ्लो है वो 2971 करोड़ है और उसके सामने फ्री कैश फ्लो 2114 करोड़ है। सो ऑपरेटिंग कैश फ्लो में भी हम बोल सकते हैं कि अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है और जो फ्री कैश फ्लो है उसमें भी आप देख सकते हो कि अच्छा खासा इंप्रूवमेंट है।
सो ओवरऑल बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। उसके बाद अगर हम कंपनी की डेट पोजीशन देखें तो हम बोल सकते हैं कि ये लॉन्ग टर्म है, ये शॉर्ट टर्म है और ये ओवरऑल नेट कितना डेट है कंपनी के ऊपर। सो आप देख सकते हो कि अगर नेट सो अगर नेट बोरोइंग्स की बात करें तो अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। आप क्लियरली देख सकते हो कि 7760 करोड़ से डिक्रीज़ होकर अभी नेट 3846 करोड़ है। सो, एक चीज़ ये भी इम्प्लीकेट होती है कि कंपनी का फ्री कैश फ्लो 7225 करोड़ है और जो बोरोइंग्स है वो 3846 करोड़ है, यानी कि company almost debt free company है। उसके बाद कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। सो प्रमोटर का अराउंड 53% के आसपास की होल्डिंग देखने को मिल रही है और फॉरेन इन्वेस्टर्स ने अराउंड लास्ट तीन क्वार्टर की अगर हम बात करें तो अच्छी खासी होल्डिंग इंक्रीज़ करी है, 6.56 से इंक्रीज़ होकर 10.45। और अगर हम डीआईआई का परसेंटेज देखें तो मार्च 2020 से चार क्वार्टर तक कंटिन्यूसली इंक्रीज़ हुआ था और मार्च 2021 में अच्छी खासी होल्डिंग डिक्रीज़ हुई है। और पब्लिक शेयर होल्डिंग देखें तो लास्ट पाँचों पाँच क्वार्टर में पब्लिक शेयर होल्डिंग डिक्रीज़ होते हुए दिख रही है। सो शेयर होल्डिंग देखना इसलिए ज़रूरी है, सिर्फ हमें एक आइडिया है कि क्या ओवरऑल पोजीशन देखने को मिल रही है, यानी कि प्रमोटर्स ने कहीं अपनी होल्डिंग्स गिराई तो नहीं, क्या फॉरेन इन्वेस्टर्स ने अपना पूरा पैसा निकाल लिया। ये सिर्फ एक हिंट बताता है, इसका मतलब ये नहीं होता कि फॉरेन इन्वेस्टर ने अगर पूरा पैसा निकाल दिया तो कंपनी ख़राब हो गई और पूरा पैसा अगर बहुत ही ज़्यादा होल्डिंग बढ़ा दी तो कंपनी बहुत अच्छी हो गई। ये सिर्फ एक हिंट बताता है, बट अदरवाइज़ कंपनी के फंडामेंटल्स ही सबसे अच्छा डेटा आपको प्रोवाइड करते हैं। ये सिर्फ एक आइडिया देता है कि ओवरऑल क्या शेयर होल्डिंग पैटर्न चल रहा है, अगर कुछ गड़बड़ है उसमें तो हमें उससे हिंट मिल सके। अभी तक हमने पूरे कंपनी के फंडामेंटल्स देखे और एक चीज़ हम बोल सकते हैं कि कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा खासा देखने को मिल रहा है, बट उसी के साथ साथ एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये भी है कि कंपनी किस प्राइस पे हमें मिल रही है, क्योंकि कंपनी कितनी भी अच्छी हो अगर उस कंपनी का अगर सही प्राइस पे आप नहीं बाय करते हो तो वो भी एक आपका रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ अच्छी कंपनी खरीद ली तो आपको हमेशा प्रॉफिट ही होगा, डेफिनेटली होगा आपको प्रॉफिट, बट उसके लिए बहुत ही लॉन्ग टाइम वेट करना पड़ेगा और अगर उस कंपनी में फ्यूचर में कुछ हुआ तो आपके प्राइस में कोई सेफ्टी नहीं रहेगी। आपने इतनी हायर लेवल पे उसको बाय किया है कि अगर कुछ हुआ तो आप तुरंत ही उस शेयर में आपको करेक्शन देखने को मिलेगा। इसलिए वैल्यूएशंस देखना भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, अगर हम पी रेशियो देखें, सो सबसे पहले पी रेशियो का मतलब बताना चाहूँगा कि एक रुपये की अर्निंग्स के लिए इन्वेस्टर कितने टाइम्स प्राइस पे करने को रेडी है। सो कंपनी की अर्निंग्स अराउंड 5.31 है और कंपनी का स्टॉक अराउंड 130 के आसपास है। सो इसको आप डिवाइड करोगे तो अराउंड 26 के आसपास आएगा, बट इसको अप्रॉक्स पकड़ के चलना कि 20 टू 26 के आसपास आप पी रेशियो ले सकते हो, क्योंकि एक्सेप्शनल आइटम्स भी कुछ थे तो प्रॉफिट ऐसे देखें तो हम ज़्यादा ही है। सो अगर हम 21.45 के आसपास का पी रेशियो देखें तो एक चीज़ बोल सकते हैं कि लास्ट चार साल के कंपैरिजन में कंपनी काफ़ी हायर वैल्यूएशंस पे चल रही है, ऑलमोस्ट डबल देखने को मिल रही है। और उसी के साथ साथ एक और चीज़ है कि पूरी इंडस्ट्री जो IT industry की बात करें तो उसमें अच्छी खासी रैली देखने को मिल रही है और पूरी अगर सेक्टर की बात करें तो 20 टू 26 के पी रेशियो के आसपास ही देखने को मिल रहा है। सो इंडस्ट्री वाइज देखें तो ठीक ठाक वैल्यूएशन है, बट अगर हम लास्ट पाँच साल की सेल्स और उसको कंपैरिजन करें तो बोल सकते हैं कि थोड़ी वैल्यूएशन ज़्यादा है और कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं जो मैं थोड़े आगे डिस्कस करूँगा। सो अगर वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ के सो अगर हम पी रेशियो के हिसाब से देखें तो हम बोल सकते हैं बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यूड भी नहीं है और बहुत ही हाईली वैल्यूड नहीं है। सो ओके ओके वैल्यूएशंस पे कंपनी देखने को मिल रही है। अगर यही कंपनी 90 टू 100 के आसपास करेक्शंस में मिलती है सो हम बोल सकते हैं कि कंपनी की फेयरली वैल्यूएशन है, लेकिन वो भी तभी अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स के हिसाब से देख रहे हो तो five years, six years, seven years, तो शॉर्ट टर्म में कुछ भी हो सकता है मार्केट में, वो किसी को भी नहीं पता है। सो फाइनली अगर हम कंक्लूजन पे आ जाए तो एक चीज़ बोल सकते हैं कि कंपनी की सेल्स अच्छे से इंक्रीज़ हो रही है, कंपनी के ग्रॉस और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी इंप्रूव हो रहे हैं, कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है और जो ऑपरेटिंग कैश फ्लोज हैं वो भी अच्छे खासे इंप्रूव हो रहे हैं। और अगर जो मेजर रिस्क देखने को मिल रहा है वो ये है कि जो टॉप फाइव क्लाइंट है वो अराउंड 45% रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करते हैं। सो अगर फ्यूचर में कुछ भी होता है सो कंपनी के रेवेन्यू पे उसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। उसके बाद अगर हम लास्ट एक साल का परफॉर्मेंस देखें तो आप देख सकते हो अराउंड 300% के शेयर होल्डर्स को रिटर्न मिले हैं और लास्ट पाँच साल का परफॉर्मेंस देखें तो अराउंड 226% के रिटर्न्स मिले हैं। उसके साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी देखनी है, कंपनी का स्टॉक बहुत ही ज़्यादा रिस्की देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे भी एक अच्छी खासी गिरावट हुई है और उसके बाद थोड़ी सी रैली आई और फिर से एक अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। और 2014 से 2017-18 के आसपास देखें तो कंपनी का स्टॉक अच्छा खासा कंसोलिडेशन में देखने को मिल रहा है। 2018 के बाद फिर से 2019-20 तक कंपनी में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली और उसके बाद एक बड़ी रैली देखने को मिली। सो बहुत ही ज़्यादा रिस्की स्टॉक देखने को मिल रहा है। ये जो एनालिसिस बताया ये मैंने आपको मेरा व्यू पॉइंट बताया। सो जो भी आप डिसीजन लेते हो अपने financial advisor से ज़रूर कंसल्ट करना और अपनी पूरी research करना, उसके बाद ही आप अपना इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेना। सो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लगे। और उसी के साथ अगर आप कोई और कंपनी पे डिटेल एनालिसिस देखना चाहते हो तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ताकि उन्हें भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहे। तब तक के लिए thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।